PM किसान सम्मार निधी केंदर सरकार की एक योजना हैं जिसमें किसानों को हर साल 6,000 रुपे, 2,000 रुपे की किष्टों में दिये जाते हैं लेकिन कुछ लोग इस योजना का मिस्यूस कर रहे हैं और दूसरों का आधारकार यूस करके उस पर पैसे ले रहे हैं मेरे एक फ्रेंड ने बताया कि उसने कभी PM किसान सम्मार निधी योजना के लिए अपलाई नहीं किया है लेकिन जब उसने साइट पर अपना आधारकार नमबर डाल कर चेक किया तो उस पर कोई पहले से ही पैसे ले रहा है तब मैंने खुद से चेक किया उसकी वाइफ का चेक किया कुछ और लोगों का चेक किया तो मुझे पता चला कि ये प्रॉब्लम काफी सारे लोगों के साथ है उनके आधारकार को यूज करके कोई अपना बैंक अकाउंट नमबर लगा कर पीम किसान सम्मान निधी योजना का पैसा ले रहा है तो मुझे लगा केस पर वीडियो बनानी चाहिए क्योंकि ये प्रॉब्लम कई सारे लोगों के साथ हो सकती है इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आप कैसे चेक कर सकते हैं कि कोई आपके नाम पर पीम किसान सम्मान निधी का पैसा तो नहीं ले रहा है और कैसे आप उसकी कंप्लेन करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं पीम किसान सम्मान निधी योजना का स्टेटस चेक करने के लिए कोई आपके आधार काड़ पर पैसे तो नहीं ले रहा है और उसकी कंप्लेन करने के लिए आपको इस वेबसाइट पर आना होगा इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इसमें आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक आप्शन मिलेगा help desk इस पर आप क्लिक करेंगे इसमें आप register query सेलेक करेंगे और इसमें आप अपना आधार काड़ नंबर सेलेक करेंगे यहाँ पर अपना आधार काड़ नंबर डाल कर get details पर क्लिक करेंगे अगर आपके आधार कार्ड पर PM किसान संबान निधी योजना का लाब नहीं लिया जा रहा है तो आपके सामने इस तरह का स्टेटस आ जाएगा इंटर वैलिड आधार नंबर लेकिन अगर आपके आधार कार्ड पर PM किसान सम्मानिधी योजना का लाब लिया जा रहा है तो आपके सामने इस तरह से पूरी डिटेल्स आ जाएगी इसमें आप अपना नेम और एडरस देख सकते हैं साथी यहाँ पर इंस्टॉल्मेंट देख सकते हैं कितनी इंस्टॉल्मेंट ले ली गई है जैसे कि मेरे फ्रेंड की वाइफ का आधार कार्ड यूज करके कोई उस पर इस योजना का लाब ले रहा है उन्होंने कभी भी PM कि सब्मानिधी योजना के लिए अपलाई नहीं किया है लेकिन यहाँ पर आधार कार्ड नंबर डाल कर उनकी डिटेल्स आ रही है और साथी यहाँ पर किसी का अकाउंट नंबर आ रहा है जिसमें वो लगतार इस योजना के पैसे ले रहा है तो अगर आपके आधार कार्ड भी कोई फरजी तरीके से पैसे ले रहा है तो आपको उसकी कंप्लेंट करनी होगी जिसके लिए आप ग्रिवेंस टाइप में चूज कर लेंगे अकाउंट नंबर इस नोट करेक्ट इसके बाद यहाँ पर आप अपनी कंप्लेंट टाइप करेंगे चैसे कि यहाँ पर मैंन इस स्कीम का बैनिफिट ले रहा है तो पिलीज इसको कैंसिल करिए और इस परसन पर एक्शन लेजिए इस तरह से आप अपनी कंप्लेंट यहाँ पर टाइप करेंगे इसके बाद आप यह कैप्चा यहाँ पर फिल करेंगे और सब्मिट कर देंगे आपकी कंप्लेंट रज रजिस्टर हो जाएगी चेक करने के लिए आप यहाँ नोधा क्वेरी स्टेटस पर क्ली करेंगे इसमें अप अपना आधार काड नमबर डालकर गेट डेटिल पर क्ली करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कंप्लेंट रजिस्टर हो गई है इसके बाद ओफिसर चेक करेगा और वो यहाँ पर status को update कर देगा तो अगर आपने PM किसान सम्मानिधी योजना के लिए apply नहीं किया है तो आपको अपना और अपने सभी family members का आधार number यहाँ पर डाल कर चेक करना है कि कोई उनके आधार number को use करके उस पर पैसे तो नहीं ले रहा है आई हूप के वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए अपने friends के साथ शेयर करिए और अगर आपके मन में कोई confusion है तो आपने चेक comment करके ऊट सकते हैं